सलमान खान मुफ्त में करोना मरीजों को देंगे ऑक्सिजन कांसंट्रेटर्स जारी किया हेलप लाइन नमबा देश इस वक्त करोना की दूश्टी लहर से जूच रहा है करोना की चपेट में आने वालों की संक्या तेजी से बढ़ रही है अस्पतालों में बेट से लेकर ऑक्सिजन की भारी किलत है ऐसे में आम लोगों से लेकर बॉलिवूट के कई सितारे मदद के लिए आगे आए है वहीं बॉलिवूट आक्टर सलमान खान पिश्टे साल से करोना की चपेट में आए लोगों की मदद में लगे हुए है अब हाली में उन्होंने करोना मरीजों को free oxygen concentrators देने की बंदोबस की है इस बारे में जाने के लिए आप अने रहे हमारे साथ इस विदियो के अन्ध तर सल्मान खान पिश्टे साल से करोना में जरुरत मंदों तक खाना पहुचाना, राशन पहुचाना Bollywood workers के accounts में पैसे दिलवाना सब कुछ करने में रगे हुए हैं ऐसे में सल्मान खान अब करोना के मरीजों के इलाज के लिए मुफ्त में oxygen concentrators देकर उनकी मदद करेंगे ऐसे 650 concentrators की खेप आज राद तक मुंबाई पहुच चुकी है ये काम वो अपने अच्छे दोस्त और पूर्ब कॉंग्रेस पार्टी के विधायक बाबा सिद्धकी के साथ मिलकर कर रहे हैं इस बात की जानकारी खुद सल्मान ने अपने social media account में दी उन्होंने बताया कि 500 concentrators का पहला lot मुंबाई पहुच चुका है इसके साथ उन्होंने जरूरत मन्त लोगों के लिए help line नमबर भी जारी कर दिया सल्मान ने लिखा हमारे 500 oxygen concentrators का पहला lot मुंबाई पहुच क्या है जिन COVID मरीजों को emergency हालात में इस oxygen concentrator की जरूरत है वो 8451869785 पर संपर कर सकते हैं आप मुझे tag और DM भी कर सकते हैं हम मुफ्त में concentrators उप्ड़क करवाएंगे इस्तमाल करने के बाद प्लीज इन्हें पापिस जरूर कीजेगा पिछले साल लॉकडाउन के दौरान सल्मान खान ने प्रतियक मजदूर को तीन हजार उपए के हिसाब से वॉलिवुट के 23,000 दिहारी मजदूरों के बैंक खातों में 15 करोड उपए ट्रांसफर कराए थे तो वही हाल ही में 25,000 दिहारी मजदूरों के बैंक खातों में 15-1500 रुपए के हिसाब से कुल 3.75 करोड रुपए देने का एलान किया था इसके अलावा सल्मान की ओड से रुज़ाना पुलीस कर्मियों समेथ कुरोना के फ्रंट लाइन वरकर्स को नाश्टा पहुचाने का काम भी किया जा रहा है तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कॉमन बॉक्स में कॉमन करके अपनी राय दे अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करे ताथ हमारे चानल को सब्सक्राइब करना नहीं भूले विपाइन देखिया